Hello everyone, welcome back to knowledge for future study channel. इस वीडियो में हम मरुस्थल टॉपिक के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। इस टॉपिक पर एक क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है, तो आप वीडियो को एंड तक ध्यान से देखें और अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। पहला क्वेश्चन है, संसार का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? तो इसका आंसर आपको पता होगा, सहारा मरुस्थल। ये कहाँ पर है? अफ्रीका में है, ठीक है, अफ्रीका महाद्वीप में है सहारा मरुस्थल। ये संसार का सबसे बड़ा मरुस्थल है। अगला क्वेश्चन है, दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? तो दक्षिण एशिया का मरुस्थल है थार का मरुस्थल। थार का मरुस्थल पाकिस्तान और राज पाकिस्तान और भारत दोनों में फैला हुआ है। राजस्थान में, इंडिया में सबसे ज़्यादा फैला हुआ है। गोबी मरुस्थल किस देश में है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पूछ लिया जाता है अक्सर। गोबी मरुस्थल है मंगोलिया में, ठीक है, गोबी मरुस्थल मंगोलिया में है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, नूबियन मरुभूमि कहाँ पर स्थित है? तो नूबियन मरुभूमि ये सूडान में स्थित है, नूबियन मरुभूमि। अल गेजीरा रेगिस्तान किस देश में है? तो अल गेजीरा रेगिस्तान भी सूडान में है। तो सूडान में आपको दो याद रखने हैं, एक तो नूबियन मरुभूमि है, एक अल गेजीरा रेगिस्तान है। अगला है, सोनोरान मरुस्थल किस देश में स्थित है? तो सोनोरान मरुस्थल मैक्सिको में स्थित है। मैक्सिको कहाँ पर है? उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में स्थित है। यूएसए, संयुक्त राज्य अमेरिका के नीचे मैक्सिको स्थित है। पेंटागोनिया मरुभूमि किस देश में स्थित है? तो पेंटागोनिया अर्जेंटीना में है। अर्जेंटीना देश कहाँ पर है? ये दक्षिणी अमेरिका में है, ठीक है, दक्षिणी अमेरिका में है, ब्राजील के पास। सेचुरा मरुभूमि किस देश में स्थित है? तो सेचुरा मरुभूमि ये पेरू में स्थित है। तो पेरू भी दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप में स्थित है। सेचुरा मरुभूमि पेरू में स्थित है। अगला है, इंपॉर्टेंट है ये तकलामाकन मरुस्थल, इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। तकलामाकन मरुस्थल किस देश में है? तो ये चीन में स्थित है तकलामाकन मरुस्थल। अगर आपसे कालाहारी मरुस्थल के बारे में पूछ लिया जाए, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये बोत्सवाना में है। कालाहारी मरुस्थल बोत्सवाना में, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। विश्व के शीत मरुस्थलों को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो विश्व के जो शीत मरुस्थल होते हैं उन्हें टुंड्रा नाम से जाना जाता है, ठीक है। महाद्वीपों के सामान्यतः किस भाग में मरुस्थलों की उपस्थिति पाई जाती है? तो महाद्वीपों के सामान्यतः पश्चिमी भाग में, महाद्वीपों के पश्चिमी भाग में मरुस्थलों की उपस्थिति पाई जाती है। पृथ्वी के स्थल पृष्ठ का कितना भाग रेगिस्तान है? तो पृथ्वी का जो स्थल पृष्ठ है उसका लगभग पांचवा भाग क्या है? रेगिस्तान है। थार मरुस्थल कहाँ पर है? थार मरुस्थल इंडिया में भी है और पाकिस्तान में भी है। पाकिस्तान में इसे चोलिस्तान नाम से जाना जाता है। पाकिस्तान में इसे चोलिस्तान नाम से जाना जाता है।
विश्व का सबसे शुष्कतम मरुस्थल कौन सा है? ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि विश्व का सबसे शुष्कतम मरुस्थल कौन सा है, तो अटाकामा मरुस्थल, अटाकामा मरुस्थल ये विश्व का सबसे शुष्कतम मरुस्थल है। विश्व का मरुस्थल विहीन महाद्वीप कौन सा है? ये क्वेश्चन भी अक्सर पूछा जाता है कि किस महाद्वीप में मरुस्थल नहीं है, तो यूरोप महाद्वीप, यूरोप महाद्वीप में मरुस्थल नहीं है। कालाहारी रेगिस्तान कहाँ पर है? कालाहारी रेगिस्तान दक्षिण पश्चिमी अफ्रीका में है। कहाँ पर है ये? बोत्सवाना में, बोत्सवाना में। सहारा मरुस्थल कहाँ पर है? सहारा मरुस्थल उत्तरी अफ्रीका में स्थित है, विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है ये। अगर आपसे पूछ लिया जाए अटाकामा मरुस्थल, अटाकामा मरुस्थल चिली में स्थित है, चिली में, और सबसे शुष्कतम मरुस्थल है ये, सबसे शुष्कतम मरुस्थल है और चिली में स्थित है। मरुद्वीप किससे संबंधित है? मरुद्वीप रेगिस्तान से संबंधित है। विश्व का सबसे बड़ा शीतोष्ण मरुस्थल कहाँ पर है और कौन सा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तकला माकन मरुस्थल, तकला माकन मरुस्थल कहाँ पर है? चाइना में। तकला माकन मरुस्थल चीन में है ये, और विश्व का सबसे बड़ा शीतोष्ण मरुस्थल है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखना है आपको। एक पॉइंट ये था कि मरुस्थल विहीन महाद्वीप कौन सा है, ये भी याद रखना है, यूरोप है। शुष्कतम मरुस्थल कौन सा है? अटाकामा है, ये भी आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, सहारा अरेबिया जैसे उष्ण मरुस्थल नगण्य मात्रा में वर्षा प्राप्त करते हैं, इसका कारण क्या है? वायुमंडल के उष्ण कटिबंधीय उच्च दाब कटिबंधीय पर अवस्थित होने के कारण ये नगण्य मात्रा में वर्षा प्राप्त करते हैं। संसार का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? तो सहारा मरुस्थल संसार का सबसे बड़ा मरुस्थल है। तो ये थे मरुस्थल से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। एक बार हम रिपीट कर लेते हैं जल्दी जल्दी। सबसे बड़ा मरुस्थल सहारा मरुस्थल, थार मरुस्थल दक्षिण एशिया का इंडिया में स्थित है, गोबी मरुस्थल मंगोलिया में है, नूबियन और अल गेजीरा मरुस्थल सूडान में स्थित है दोनों, सोनोरान मरुस्थल मैक्सिको में है, पेटागोनिया अर्जेंटीना, सेचुरा मरुभूमि पेरू में है। इंपॉर्टेंट कौन सा है? तकला माकन। ये जो तकला माकन है ये सबसे बड़ा शीतोष्ण मरुस्थल है, सबसे बड़ा शीतोष्ण मरुस्थल है चाइना में। और कालाहारी मरुस्थल ये कहाँ पर है? बोत्सवाना में और अफ्रीका में स्थित है ये, ठीक है, कालाहारी मरुस्थल। विश्व के शीत मरुस्थलों को टुंड्रा नाम से जाना जाता है, ठीक है। सबसे शुष्कतम मरुस्थल पूछ लिया जाए, सबसे शुष्कतम मरुस्थल है अटाकामा, ये कहाँ पर है? चिली में है। अटाकामा मरुस्थल चिली में है और सबसे शुष्कतम मरुस्थल है। मरुस्थल विहीन महाद्वीप के बारे में पूछ लिया जाए तो यूरोप मरुस्थल विहीन महाद्वीप है। कालाहारी, कालाहारी बोत्सवाना में है। इतना आपको याद रखना है। तो अगर आपको क्वेश्चंस अच्छे लगे हों तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, बेल आइकन को जरूर दबाएं।